केंद्र सरकार द्वारा बासमती चावल पर 950 डॉलर प्रति टन का न्यूनतम निर्यात मूल्य एमईपी हटाने के कुछ ही दिनों बाद निर्यातकों की चिंता फिर से बढ़ गई है। उन्हें डर सताने लगा है कि अगर इजरायल ईरान के बीच तनाव बढ़ता है तो सुगंधित चावल के निर्यात में गिरावट आ सकती है। खासकर ईरान में बासमती का निर्यात सबसे ज्यादा प्रभावित हो सकता है। मिली जानकारी के मुताबिक तनाव बढ़ने के बाद ईरान को बासमती चावल के निर्यात में मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है और साथ ही चावल निर्यात के लिए भुगतान निपटान में देरी होने की संभावना है। हालांकि ईरान को बासमती चावल के निर्यात का प्रभाव ईरान पर इजरायल की भविष्य की कार्रवाइयों पर निर्भर करेगा, जबकि उद्योग मध्य पूर्व में विकास पर बारीकी से नजर रख रहा है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक कि ईरान के सरकारी व्यापार निगम जीटीसी ने हाल ही में भारत से शून्य दशमलव एक मिलियन टन बासमती चावल खरीदने के लिए टेंडर जारी किया है, जिसकी सप्लाई 30 अक्टूबर तक होने की उम्मीद है। निर्यातकों ने कहा कि इसमें से लगभग पचास हजार टन पहले ही भेज दिया गया है और शेष शिपमेंट को कम से कम 15 अक्टूबर तक भारत के बंदरगाहों से निकल जाना है। द फाइनेंशियल एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक बासमती चावल के प्रमुख निर्यातकों ने एफआई को बताया कि भारत और ईरान के बीच चावल के व्यापार में किसी भी तरह की बाधा से किसानों और निर्यातकों दोनों को काफी नुकसान हो सकता है। उन्होंने कहा कि निर्यातक मध्य पूर्व क्षेत्र में उभरती स्थिति को लेकर चिंतित हैं, जो भारत से चावल का एक प्रमुख स्थान है। वाणिज्य मंत्रालय के अनुसार 2024 से 25 अप्रैल से जुलाई के दौरान भारत का बासमती चावल निर्यात 1.91 मिलियन टन एमटी था, जिसमें से ईरान को शिपमेंट का हिस्सा लगभग 19 फीसदी था। वित्त वर्ष 2024 में 5.24 मिलियन टन सुगंधित चावल के कुल निर्यात में से ईरान को शिपमेंट 0.67 मिलियन टन या कुल निर्यात का 13 फीसदी था। हालांकि वित्त वर्ष 2023 में भारत ने देश के कुल शिपमेंट 4.55 मिलियन टन में से ईरान को 1 मिलियन टन सुगंधित चावल का निर्यात किया। इस बीच ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के अनुसार एशिया में चावल की कीमतों में 16 वर्षों में सबसे अधिक गिरावट आई है, क्योंकि भारत द्वारा कुछ निर्यात प्रतिबंधों में ढील दिए जाने के बाद सप्लाई को लेकर चिंताएं कम हो गई हैं। माना जा रहा है कि ये मई 2008 के बाद से दर्ज की गई सबसे बड़ी गिरावट है। सरकार ने पिछले सप्ताह उबले चावल पर निर्यात शुल्क को पिछले साल लगाए गए 20 फीसदी से घटाकर 10 प्रतिशत कर दिया था और गैर बासमती सफेद चावल के शिपमेंट पर प्रतिबंध हटा दिया था और इस पर न्यूनतम निर्यात मूल्य 490 डॉलर प्रति टन लगा दिया था। पिछले दशक में भारत दुनिया का सबसे बड़ा चावल निर्यातक रहा है और चावल के व्यापार में इसकी बाजार हिस्सेदारी लगभग 35 फीसदी से 40 फीसदी है। Bureau report, market times TV.